Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
चीनी स्मार्टफोन निर्माता कंपनी oppo ने अपने मिड बजट रेंज के smartphone Oppo A ninety two को लॉन्च कर दिया है। इस स्मार्टफोन को मलेशिया में लॉन्च किया गया है। इसके साथ कंपनी ने अपने Enco W thirty one wireless earbuds को भी लॉन्च किया है। Oppo A ninety two का डिज़ाइन काफ़ी हद तक हाल ही में ही लॉन्च हुए Oppo A fifty two और Oppo A seventy two से मिलता है। इसमें पंच होल डिस्प्ले और क्वाड रियर कैमरा सेटअप दिया गया है। यह स्मार्टफोन मिड रेंज के processor Qualcomm Snapdragon six sixty five पर रन करता है। Oppo A ninety two को मलेशिया में one thousand one hundred ninety nine M Y R यानी लगभग इक्कीस हज़ार दो सौ तीस रुपये की कीमत में लॉन्च किया गया है। फ़ोन केवल एक ही storage option eight G B RAM plus one twenty eight G B में लॉन्च किया गया है। ये स्मार्टफोन तीन colour options twilight black, aurora purple और स्ट्रीम वाइट में उपलब्ध होगा। इस स्मार्टफोन को फिलहाल मलेशिया में प्री ऑर्डर के लिए उपलब्ध कराया गया है। इसे ग्लोबल मार्केट में जुलाई तक लॉन्च किया जा सकता है। Oppo A ninety two के फीचर्स की बात करें तो ये सिक्स पॉइंट फाइव इंच के full H D plus L C D display के साथ आता है। इसके डिस्प्ले का resolution two four double zero into one zero eight zero pixel दिया गया है। यह phone side mounted fingerprint sensor के साथ आता है। फ़ोन को पावर देने के लिए इसमें mid range octa core Qualcomm Snapdragon six sixty five processor का इस्तेमाल किया गया है, जो कि six hundred ten G P U से लैस है। फ़ोन में U F S two point one storage support भी दिया गया है, जिसे माइक्रो एस डी कार्ड के ज़रिए दो सौ छप्पन जी बी तक बढ़ाया जा सकता है। फ़ोन एंड्रॉयड टेन पर आधारित colour O S seven point one point one पर रन करता है। फ़ोन के कैमरा फीचर्स की बात करें तो इसमें अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर, दो मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर और दो मेगापिक्सल का ही डेप्थ सेंसर दिया गया है। फ़ोन में सोलह मेगापिक्सल का punch hole selfie camera sensor दिया गया है। फ़ोन अट्ठारह what fast charging support और U S B type C connectivity feature के साथ आता है। फ़ोन में दमदार पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी दी गई है, जिसे एक बार चार्ज करने पर यह फ़ोन कम से कम डेढ़ दिन काम कर सकता है। Phone dual four G SIM card support और अन्य कनेक्टिविटी फीचर्स के साथ आता है।